आ जाए, अब आ जाए नेक्स्ट टॉपिक पे, operating lease. Operating lease बहुत सिंपल है सर। operating lease में क्या होता है, इसके अंदर कोई कैलकुलेशन का पार्ट भी नहीं है। इवन दो मान लो एक व्यक्ति है, मान लेते हैं एक व्यक्ति है दैट इज मिस्टर राम, और एक व्यक्ति है दैट इज मिस्टर मोहन, और इसने एक एसेट्स ले रखा है, इसने एक एसेट्स लिया हुआ है, और जो मिस्टर राम को है वो उसको ये एसेट्स रेंट पे चाहिए, रेंट पे ये एसेट्स लेना चाहता है, ठीक है, रेंट पे ये एसेट्स लेना चाहता है। यहाँ पे देखा जाए दो केसेस बन सकते हैं, दोनों केसेस डिस्कस कर लेंगे। ये एसेट्स जो है रेंट पे जो लेना चाहता है, ये एसेट्स का लाइफ मैं बता देता हूं, यहाँ पे लाइफ मान लो टेन ईयर है, लेकिन ये कहता है कि मुझे जो एसेट्स लेना चाहता है ये वो मात्र फोर ईयर के लिए लेना चाहता है, ठीक है। तो ये lease के टर्म्स है। तो ये क्या करेगा इसको, ये जो एसेट्स है जिसकी लाइफ दस साल है, ये इसको उठा के दे देगा। किसको दे देगा ये? इसको उठा के ये एसेट्स दे देगा। नाउ ये एवरी ईयर इसको पेमेंट करना चालू कर देगा, दैट इज रेंट वैल्यू, जिसे हम बोलेंगे lease, जिसको क्या बोलेंगे, lease. अब इसके अंदर जो ये अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा, मेजरली अब हमें बात करनी है ये कौन क्या क्या रिकॉर्ड करेगा। ये जो अपना प्रॉफिट एंड लॉस बताएगा उसके अंदर ये lease रेंट डेबिट करेगा अपने पी एंड एल में, और ये जो अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनाएगा दैट इज ये क्या करेगा, एक तो डेप्रीशिएशन डेबिट करेगा ये, और दूसरा lease रेंट ये अपने पास क्रेडिट करेगा, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो यहां lease होता है, लेकिन कई बार प्रॉब्लम तब क्रिएट हो जाता है जब lease बैक हो जाता है। operating lease में lease बैक कर देते हैं, ठीक है, operating lease में lease बैक कर देते हैं। तो ये सिंपल lease था। अब देखो lease back, सपोज करो मिस्टर राम जिसको पैसे की जरूरत है और इसके पास एक एसेट्स है, इसके पास एक एसेट्स है, मान लेते हैं इसका घर है, ठीक है ना, घर है। और एक व्यक्ति दैट इज मिस्टर मोहन जिसके पास खूब सारा पैसा है, जिसके पास पैसा मान लो बहुत सारा है, पैसे की कमी नहीं है, मान लेते हैं पैसे की कमी नहीं है, खूब सारा इसके पास पैसा है, ठीक है, पैसे की जरूरत इसको है। अब <clears throat> जनरली ये अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा है कि कहां हम पैसे लगाएं जिससे हमारी कमाई हो जाए। और पैसे लगाने का मतलब ये पैसे को लाख रुपए लगा के पैसे को 1,10,000 करना चाह रहा है। इसका ये इंटेंशन नहीं है कि मैं उसको खरीद लूं एसेट्स को। कभी एसेट्स को खरीदना इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाता जनरली। आप जब अगर आपने खरीद के रख लिया तो इन्वेस्टमेंट नहीं है। आपको खरीदने के बाद रेट बढ़ने के बाद बेचना भी पड़ेगा, तभी वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगा, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपके रुपए को बढ़ाना है आपको, ठीक है ना। तो अब इसने क्या देखा कि इसको घर की जरूरत है, इसने इससे बात करी और इसने अपना घर इसको बेच दिया। इसने अपना घर जो भी था, इसने अपना घर इसको बेच दिया, अपना घर, अपना घर इसको बेच दिया। सपोज करते हैं इसने अपना घर बेच दिया 50 लाख में, ठीक है। नाउ जो इसका घर था अब इसने खरीद लिया 50 लाख में, इसे 50 लाख रुपए की पेमेंट कर दी। अब इसकी जरूरत जो भी थी पेमेंट की, पैसे की, वो पूरी होने लगी क्योंकि इसके पास 50 लाख आ गया। दोबारा से राम मोहन से बात करता है कि एक काम करो, ये जो एसेट्स है मुझे lease पे चाहिए अब। यानी पहले तो ये एसेट्स क्या कर रहा है, सेल कर रहा है, और ये क्या कर रहा है, परचेज कर रहा है। यानी ये कौन हो गया, बायर, ठीक है, और ये कौन हो गया, सेलर हो गया, ठीक है। नाउ जो सेलर है जिसने एसेट्स को बेचा है, अब यही क्या डिमांड करता है कि भाई मुझे ये वाला एसेट्स किराए पे दे दो मुझे।
क्योंकि मैं इकट्ठा मेरे पास 50 लाख आ गए और आपको जो भी रेंटल वैल्यू होगा वो मैं दूंगा धीरे धीरे करके, और शायद हो भी सकता है कि मैं कुछ दिनों बाद आपसे ये एसेट्स खरीद लूं। तो इस व्यक्ति को इस, इस काम को करने में कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिएगा मैंने लगाए हैं 50 लाख, इसको दे देते हैं हम 10 साल के लिए किराए पे, या 50 साल के लिए, 20 साल, जो भी lease का टर्म्स रहा, किराए पे दे देते हैं। एक तो मेरे पास किराया आ जाएगा, मान लेते हैं कि 10 साल के लिए दे देते हैं इसको, तो 10 साल के लिए इसको दे देते हैं और हर साल का किराया 6 लाख रुपए इससे बोल देते हैं। तो यानी ये 10 सालों में इसको पैसे मिल जाएंगे कितने, 60 लाख रुपए। और फाइनली लास्ट में भी हम क्या करेंगे, ये एसेट्स इसी को दे देंगे, ले तू ही रह ले भाई घर के अंदर, कुछ ऐसा मिनिमम पेमेंट दे दे, होता है ना। घर वाली केस मैंने एग्जांपल लिया, वैसे मशीनरी का केस होगा क्योंकि घर तो भाई 10 साल बाद वैल्यू बढ़ जाएगी, जबकि मशीनरी की घट जाएगी वहां पे, तो घर वाला मैंने एक एग्जाम्पल लिया है। तो ये कहेगा चल भाई ठीक है, तेरे को मैं 1 लाख रुपए में ये एसेट्स दे रहा हूं, तो इसके पास कितने आ गए, 61 लाख। तो इसका जो मोटिव था वो फुलफिल हो गया, इसने 50 लाख रुपए लगा के इसके कितने कमा लिए, 60, 61, यानी 11 लाख रुपए कमा लिए इसने, और इसका भी मोटिव फुलफिल हो गया। इसका मोटिव फुलफिल क्या हो गया सर, कि इसको पैसे की जरूरत थी, पैसे भी हो गए और घर भी इसी के पास रहा। नाउ दिक्कत क्या आता है, दिक्कत ये आता है यहां पे लोग बाग क्या करते हैं, इनकम टैक्स बचाने के लिए दिमाग लगाते हैं। अब देखो <clears throat> इसके ऊपर देखा जाए, अगर बात करें रेंट, एक तरीके से ये रेंट पेड कर रहे हैं तो अपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में डालेगा। उसके बाद इस एसेट्स को अगर ये फाइनेंस lease के तरीके से ले रहा है तो उसका डेप्रीशिएशन भी डेबिट में डालेगा। इसको दो बेनिफिट मिल गए, क्या क्या लिखेगा, एक तो ये अपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में रेंट भी लिखेगा और डेप्रीशिएशन भी लिखेगा। दूसरा ये क्या करेगा, अपने प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में लिख देगा क्या, रेंटल अमाउंट। ठीक है, अगर इन केस ये operating lease वाला कॉन्सेप्ट हुआ तो ये डेप्रीशिएशन क्लेम कर लेगा। समझ रहे हो बात को। अब यहां पे हो सकता है कि ये 50 लाख रुपए का सामान 60 लाख रुपए का बेच दे, यानी इस एसेट्स का जो फेयर वैल्यू था ना, वो फेयर वैल्यू, इस एसेट्स की मैं फेयर वैल्यू की बात करूं तो that is sir fair value 45 lakh था, तो 45 लाख वाला सामान इसने कितने का बेचा, तो भैया इसको फायदा भी हो गया, कितने का प्रॉफिट हो गया इस केस के अंदर सर, इसको प्रॉफिट हो गया कितने का, 5 लाख। तो 5 लाख इकट्ठा नहीं दिखाएगा ये, इसको प्रपोर्शनेटली lease रेंट के रेशियो में दिखाएगा। हर साल का रेशियो क्या है, 10 सालों तक जाएगा, 10 साल का रेंट है तो 10 सालों तक दिखाएगा one is to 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 one के रेशियो में, अगर प्रॉफिट होता है तो उस केस के अंदर, समझ रहे हो यहाँ तक बात? अगर प्रॉफिट होता है तो उस केस के अंदर यहाँ तक दिखाएगा। लेकिन ऐसा भी पॉसिबल है कि इसका फेयर वैल्यू जो है वो होता मान लेते हैं कि पचपन लाख है ना, फेयर वैल्यू कितना हो गया पचपन लाख, तो इसका नुकसान भी हो गया। तो उस नुकसान को वो एक बार में नहीं दिखाएगा, वो दिखाएगा डेप्रीशिएशन के रेशियो में दिखा दो आप, या फिर एक साथ दिखा दो, ये इसके ऊपर मर्जी होता है। अगर जेन्युइनली इसका इस तरीके से नुकसान हुआ है तो आप एक साथ दिखा सकते हो, लेकिन अगर इसने जानबूझ के कुछ ऐसा करा है तो उसे रेशियो में दिखाने के लिए गवर्नमेंट बोलेगा। वो अकाउंट जब ऑडिट होता है तब डिसाइड होता है हमारा जनरली, ठीक है ना, तब डिसाइड होता है जनरली। यहां तक देखिए, पहले सबसे पहले इस वाले पॉइंट्स में हमने ज्यादा कुछ नहीं समझा, ओनली समझा हमने लीज बैक क्या होता है, यानी हम अपने एसेट्स को ही बेच देंगे और उसी को lease पर वापस ले लेंगे। तो हेयर यहाँ पे ये कौन है, लेसर है, और ये कौन है, लेसी। ये कौन है सर हमारा, लेसर है, और ये कौन है सर। तो इसके ना कुछ केसेस हैं, नौ केसेस हैं टोटल, आठ नौ केसेस हैं, जिसके बाद आपको सिर्फ ये बताना होता है इसमें कि कौन प्रॉफिट कितना बुक करेगा, बस इतना बताना है। सात आठ केस आ जाएगा और किसका क्या प्रॉफिट बुक्ड होना चाहिए, जस्ट इतनी सी जानकारी देनी है, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं करना। लेकिन इसके अंदर हमें कुछ एक वर्ड देखने हैं। पहले एक बार थ्योरी भी देख लेते हैं, लीज बैक का होता क्या है, अगर आ जाता है एग्जाम में तो हम लिख सकते हैं, ठीक है ना। आपका कहाँ मिलेगा lease back, lease back, accounting, finance, lease, books of lessor, ये सब हम कर चुके हैं पहली क्लास में। Operating lease, books of lessor, journal entry, ये मैंने फाइव इलस्ट्रेशन दिया है क्या? नहीं दिया ना, आज दे देंगे। चलो जो, अ, डेप्रीशिएशन के रेशियो में बांटा जाता है वो बता देंगे, आज ही आ जाते हैं आगे। डिफरेंस ये तो नहीं है, ये है शायद ना, हाँ ये तो क्वेश्चन है उसका, पीछे रह गया ना थ्योरी। लीज बैक नहीं, लीज बैक होना चाहिए। चलो अभी इसमें दिख तो नहीं रहा, हम क्वेश्चन तो है। लीज बैक के मैंने क्वेश्चन देखे तो मैंने सोचा बता देते हैं। लीज बैक के क्वेश्चंस देखे थे मैंने अभी, ये है लीज बैक का क्वेश्चन, ठीक है।
पी वन ये प्रैक्टिकल है, हाँ देखना ये पी वन प्रैक्टिकल ही होगा आई गेस, एप्लीकेशन बेस्ड, चलो वो कुछ भी कह लो, ये सारा कर लेंगे हम, अभी कर लेते हैं। अनसॉल्व ये भी आ गया, चलिए असाइनमेंट, चलिए कुछ केसेस कर लेते हैं, लिख लेते हैं। तो सबसे पहले lease back का कॉन्सेप्ट पता चला, मैं थ्योरी वैसे बता दिया जो मैंने, आप एक बार रीडिंग मार लोगे आपको समझ में आ जाना है। नॉन, एक बार दिखाओ, ऑपरेटिंग है ना, ऑपरेटिंग और नॉन पे आउट lease दोनों operating lease ही है। हाँ इसमें नहीं है, फिर भी हम कर लेते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन क्वेश्चन दे रखे हैं इन्होंने तो कर लेते हैं, क्वेश्चन तो दे रखे हैं। हम्म। कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं ले लेता हूँ एग्जाम्पल। बीच में क्वेश्चंस करा हुआ भी, चलो कोई नहीं। यहाँ पे कुछ एक वर्ड है, ध्यान रखना। हम्म। एक होता है fair value, that is fair value का होता है मार्केट प्राइस। एक होता है कैरिंग वैल्यू, इसको हम बोलते हैं दैट इज बुक वैल्यू, यानी जितने में हमने एसेट्स को रिकॉर्ड किया है, एसेट्स को जिस वैल्यू पे हमने रिकॉर्ड किया है, इसको हम डब्ल्यू डी वी वैल्यू भी बोल देते हैं, ठीक है। तीसरा होगा हमारा सेलिंग प्राइस, Selling price, selling price जितने का बेचा है। अब मार्केट प्राइस भी तो वही हो गया सर, सेलिंग प्राइस नहीं, हमारा एसेट्स मार्केट में दस हजार का है और हमने बेचा उसको आठ हजार में, तो आठ हजार सेलिंग प्राइस है और फेयर वैल्यू कितना है दस हजार, इन दोनों में फर्क है। और कैरिंग अमाउंट आपने जितने रुपए में अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या करा हुआ है, रिकॉर्ड किया हुआ है। तीनों वर्ड समझ में आए। इसमें दो स्टेप फॉलो करने हैं तो आपको आंसर मिलेगा। Step number one, step number one that is, sir क्या स्टेप है यहाँ पे? स्टेप नंबर वन में आपको कंपेयर करना है। मैं इसको थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में बोल दूंगा एफ वी, और इसको हम मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल देता हूं आपका सी वी, ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोल दूंगा एस वी, करेक्ट। तो कंपेयर करना है विद किसमें, F V and sorry F V and C V में, ठीक है ना। कंपेयर करना है F V and C V में, दोनों में कंपेयर करना है। तो जो हमें यहां से रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा एक वैल्यू जिसको नाम दे देंगे रिवाइज कैरिंग वैल्यू दे देते हैं। रिवाइज मतलब दोनों में से जो भी मिला एक वैल्यू मिलेगा, उसको रिवाइज कैरिंग वैल्यू का नाम दे देंगे, ठीक है। फिर स्टेप टू फॉलो करना है हमें। सर स्टेप टू में क्या करोगे, फिर हम कंपेयर करेंगे। कंपेयर किसमें सर, हम करेंगे revise carrying value and SP मतलब सेलिंग प्राइस। अभी क्लियर हो जाएगा सारी चीजें, आठ नौ एग्जांपल में सब चीज हो जाएगा, फिर कंपेयर करेंगे, ठीक है। <clears throat> करेक्ट, यहां तक समझ में आया। मेनली इस क्वेश्चन में बताना होता है कि प्रॉफिट एंड लॉस में कितना प्रॉफिट जाएगा, या प्रॉफिट एंड लॉस में प्रॉफिट को कैरी करेंगे, या फिर कितना लॉस को बुक करेगा, कौन क्या क्या करने वाला है, कैसे करेंगे, ये बस बताना होता है। चलो एक एग्जांपल ले लेता हूं। <clears throat> केस नंबर वन, कुछ केस करते जाते हैं। केस नंबर वन, ठीक है सर। देखिए मान लो फेयर वैल्यू सौ रुपए है, सेलिंग प्राइस भी सौ रुपए है और <clears throat> कैरिंग वैल्यू भी सौ रुपए है। पहला केस, तीनों अमाउंट सौ सौ रुपए है। अब हमें क्या आंसर देना है सर, प्रॉफिट एंड लॉस में कितना जाएगा, बस यही बताना है। तो सबसे पहले अब हम देखें तो lease बैक का पॉइंट आ जाता है कि हमने बेचा और वापस हमने ले लिया। तो हम सबसे पहले कंपैरिजन किसमें करेंगे, सबसे पहले कंपैरिजन करेंगे sir fair value and carrying value. Sir fair value कितने का है? सौ का। हमने बुक्स में भी कितने का रिकॉर्ड किया? तो हमें बुक्स में रिकॉर्ड किया तो कोई फायदा नुकसान तो हुआ नहीं, तो इस सिचुएशन में प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो जाएगा। अब सर बुक्स में कौन रिकॉर्ड कर रहा है और फेयर वैल्यू तो मार्केट वैल्यू है, जब हमने उसको बेचा है, यहाँ बेचने की बात चल रही है। अब वापस से सेलिंग प्राइस आ जाइए, जब बेचा है। इसके बाद कंपैरिजन करेंगे हम किसमें सर? कंपैरिजन करेंगे हम इसको, यहाँ पे रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आएगा कोई बताएगा? यहाँ रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या होगा? रिवाइज कैरिंग वैल्यू बताओ, रिवाइज कैरिंग वैल्यू सौ ही आएगा, ठीक है। हमेशा रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आएगा हमारा नॉर्मली केस में, अभी दो तीन एग्जांपल लेने दो फिर समझ में आएगा, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे। अब अगेन हम कंपेयर करेंगे revise carrying value that is सौ और सेलिंग प्राइस कितना हो गया हमारा सौ हो गया। तो अब अगेन हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में क्या अमाउंट जाने वाला है? जीरो जाने वाला है। पहले ये देखिए, अभी मैं जब तक पांच छह एग्जाम्पल नहीं लूंगा तो बस ऐसा लगेगा कि क्या चल रहा है। जब मैं पांच छह एग्जाम्पल ले लूंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा कि करना क्या है। केस नंबर टू देखें, केस नंबर टू, अब थोड़ा समझ में आएगा आपको। सपोज करो फेयर वैल्यू पचास, कैरिंग वैल्यू पचास एंड सेलिंग प्राइस मान लेते हैं पचपन, मान लिया हमने पचपन, ठीक है। कैरिंग कितना मान लिया हमने पचपन। यहां पे क्या था, तीनों सौ सौ रखा तो पी एंड एल में जीरो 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 चला गया। अब हमने कैरिंग वैल्यू कितना मान लिया है यहाँ पे, पचपन मान लिया है मैंने कैरिंग वैल्यू को, ठीक है। सॉरी, सेलिंग प्राइस को हमने क्या मान लिया है, पचपन। सेलिंग प्राइस पचपन, कैरिंग वैल्यू, एक काम करते हैं इसमें पहले इसको पचपन कर देते हैं और इसको पचासी रहने देते हैं। सारे वैल्यू चेंज करेंगे धीरे धीरे, ठीक है। चलिए सबसे पहले कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। सर कंपैरिजन किस में होगा, कैरिंग वैल्यू पचास, सॉरी कैरिंग वैल्यू पचपन और फेयर वैल्यू पचास, मतलब हमारा पचास रुपए का होना चाहिए, लेकिन हमने बुक्स में फेयर वैल्यू कितना है पचास, बुक्स में कितने का रिकॉर्ड किया हुआ है हमने पचपन रुपए का, यानी यहाँ पांच रुपए एक्स्ट्रा करा हुआ है, तो यहाँ आपका फायदा हो गया कितना पांच रुपए। तो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट हो जाएगा। पहले मैं रिवाइज निकाल दूं यहाँ पे, तो रिवाइज वैल्यू जो होगा, रिवाइज कैरिंग वैल्यू, तो यहां पे देखा जाए आपने रिकॉर्ड कितने का करा हुआ है, कैरिंग वैल्यू का मतलब क्या बताया था, बुक वैल्यू, यानी आपने रिकॉर्ड पचपन में किया हुआ है जबकि मार्केट में क्या फेयर चल रहा है पचास। तो आपको तो दोनों को कंपेयर करके रखना है, तो आपको कितने पे अपने बैलेंस शीट में रखना चाहिए। अगर आप पचपन रुपए में दिखा रहे हो तो आपके बैलेंस शीट में गलत है एक तरीके से, आपको कितने में दिखाना चाहिए पचास। तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा यहाँ पे पचास। ऐसे करने से जब आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में एसेट्स की वैल्यू डाउन करोगे तो आपको क्या हो जाएगा लॉस, यहाँ पे क्या हो जाएगा लॉस हो जाएगा। तो यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा, लॉस हो गया कितने का पांच रुपए। अब हम कंपैरिजन करेंगे रिवाइज कैरिंग वैल्यू और क्या कंपैरिजन करेंगे हम selling price. Revise carrying value कितना है पचास, सेलिंग प्राइस कितना है पचास, तो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस में क्या जाएगा जीरो जाएगा। हाँ सेलिंग प्राइस नहीं, इसको मैंने चेंज नहीं किया, इसको पचास मान रहे हैं अभी फिलहाल के लिए, पचास मान रहे हैं, अगले में पचपन लेंगे। हमें कंपेयर करना है कि हमने बुक्स वैल्यू में कितना रिकॉर्ड किया। अब ये जो होगा ना रिवाइज का मतलब इतना लिखो, अब रिवाइज का मतलब क्या होगा इतना लिखो आप, ठीक है। तीसरा एग्जांपल देखो, अभी चार पांच एग्जांपल में आपको खुद क्लियर हो जाएगा, फिर बुक के भी क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, और मुझे लगता है इस बार ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। थर्ड केस लेते हैं, पचास सेलिंग प्राइस ले लेते हैं हम पचास, फेयर वैल्यू भी ले लेते हैं पचास, और कैरिंग वैल्यू ले लेते हैं हम पैंतालीस। अब कम कर रहे हैं, ठीक है। अब पहला स्टेप में किसमें कंपैरिजन चलेगा बताओ, ठीक है। स्टेप नंबर वन कर रहे थे, step number one sir fair value क्या है पचास, कैरिंग वैल्यू कितना है पैंतालीस। तो अब हमें बैलेंस शीट में तो जो फेयर वैल्यू है उस पर रिकॉर्ड करना चाहिए जितने का होना चाहिए। तो हमारा रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना आ जाएगा पचास आ जाएगा। अब हम पहले कितने का रिकॉर्ड करके चल रहे थे पैंतालीस का, कितने का रिकॉर्ड करके चल रहे थे क्योंकि कैरिंग वैल्यू पहले, अब कितने का रिकॉर्ड करेंगे यानी पांच रुपए का फायदा हो गया। तो यहां पे फायदा कितना हो गया हमारा प्रॉफिट।
इस पांच रुपए को रिकॉर्ड नहीं करना, इसको डेफर कर देना है। डेफर का मतलब अभी तो बस हम ये अंदाजा लगा रहे हैं कि प्रॉफिट हो जाएगा ऐसा करने से, हर जगह पे एक अनुमान लगा रहे हैं, तो ये डेफर कर देंगे। किस किसमें, या कई बार क्या करते हैं डेप्रीशिएशन रेशो में कर देते हैं, कई बार lease रेंट के रेशो में कर देते हैं, यहाँ पे डेफर कर देते हैं कि जब होगा तब होगा, ठीक है ना। इसको डेफर करोगे यानी प्रॉफिट ऐसे केस में होगा उसको डेफर करोगे। अब आ जाओ, क्या किसमें कंपैरिजन चलेगा अब सर? अब चलेगा हमारा revise carrying value that is पचास, और सेलिंग प्राइस कितना था, सेलिंग प्राइस भी पचास, यानी अब प्रॉफिट एंड लॉस में आ जाएगा जीरो। अब प्रॉफिट एंड लॉस में आ जाएगा जीरो। देखिए पहले ये, ठीक है, एक बार ये वाला अमाउंट नोट करो, क्योंकि मैं पीछे पेज पे जाऊंगा तो आपको रजिस्टर पे आंसर देना होगा। ये नोट करो एक बार, या मैं इसको ना एक बार और कराऊंगा, रुक जाओ, आप सिर्फ दो पार्ट नोट करो। ये, ये अपने पास इमेज ले लो, ये ले लो, पीछे फिर मैं अलग-अलग एग्जाम्पल दूंगा। इस वाले को दोबारा करेंगे दूसरे एग्जाम्पल से, थोड़ा सा इसमें करेक्शन करके। कर लिया? देखिए एक क्वेश्चन और।
मैं क्या सिमेट्रिक फॉलो कर रहे हैं। चलिए। इसको सिमेट्रिक पहले सेलिंग प्राइस लेंगे, फिर फेयर वैल्यू लिखेंगे, फिर कैरिंग वैल्यू लिख लेते हैं, ठीक है। सेलिंग प्राइस पचपन एंड पचास एंड पचास। देखिए सेलिंग प्राइस पचपन, एक बार ना मैं सिमेट्रिक लूंगा, कहीं ये वाला केस हो तो नहीं है पचपन, किसी में सेलिंग प्राइस पचपन नहीं, ठीक है। सेलिंग प्राइस पचपन, पचास और पचास। सबसे पहले कंपैरिजन करो किसमें, एफ बी सी बी, यानी फिफ्टी और फिफ्टी, तो प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो। अब आप रिवाइज, रिवाइज आएगा ना, रिवाइज कैरिंग वैल्यू पचास ही आ जाएगा, एंड प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो। इसे बैलेंस शीट में लिखना है और इसे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर एंट्री करना है। इसके बाद हम आ करेंगे R C V, that is कितना आ गया हमारा, आर सी वी आ गया पचास और सेलिंग प्राइस कितना हो गया पचपन। इसका मतलब आपने बुक्स में रिकॉर्ड कर रखा है पचास का और आप इसे पचपन रुपए का बेचना चाहो तो अभी बिक जाएगा, यही मतलब हुआ। तो ये प्रॉफिट जो है हमारा ये डेफर्ड हो जाएगा। प्रॉफिट जो हुआ यहाँ पे हमारा कितने का सर, पाँच का, ये डेफर्ड हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, डेफर्ड। जब बेचेंगे तब रिकॉर्ड करेंगे। प्रूडेंस अप्रोच यही कहता है कि जब प्रॉफिट होगा तब रिकॉर्ड कर लेंगे और लॉस को अभी रिकॉर्ड कर लो, ठीक है। केस नंबर इसको थ्री दे देते हैं। Case number four, case number four. मैं सोच रहा हूं एक पेज पे सारा दिख जाए आपको तो बढ़िया है ना। एक दो तीन चार पाँच छः, एक पेज पे ही सारा दिख जाए तो बढ़िया है। उसको भी यहीं ले आते हैं, उस केस को भी, ताकि आप कंपैरिजन कर पाओ ना। हम्म।
ये केस तो देखो चल ही रहा है हमारा। केस नंबर फोर, ठीक है, ये पुराने वाला है, यहीं पे नौ के नौ केस मैं कर दूंगा, कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। Case number four, selling price मान लेते हैं पचपन और फेयर वैल्यू और कैरिंग वैल्यू, ठीक है। सेलिंग प्राइस हमने पचपन मान लिया, फेयर वैल्यू हमारा कितना है पचास मान लिया, और हमने आ, कैरिंग वैल्यू भी पचपन मान लिया, सपोज करते हैं पचास पचपन पचपन, ठीक है। अब कंपेयर करें, सबसे पहले हम एफ वी एंड सी वी, अब फेयर वैल्यू कितना है पचास है, और जो केयर वैल्यू कितनी है हमारी केयरिंग, आ, मतलब कि जितना बुक्स में लिख रखा है ये, तो एक्चुअल हमें मार्केट प्राइस को लेके चलना चाहिए एक्चुअल, तो हमारा रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा पचास आ जाएगा। ऐसा करने से हमारा नुकसान हो जाता है, ऐसा करने से लॉस हो गया कितने का, तो ये हम प्रॉफिट एंड लॉस में कर देंगे। ऐसा करने से हमारा लॉस हो गया जो हम प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट कर देंगे, कितने का, पांच का। अब आगे कंपैरिजन होगा आरसीवी, आरसीवी में कितना है पचास और हमारा सेलिंग प्राइस क्या है पचपन, तो नाउ इसके अंदर फिर पांच रुपए का क्या हो गया हमें फायदा होगा। पचास हमने लिख रखा है, बिकेगा कितने का, तो फायदा होगा, तो जो फायदा है बेचने पे होगा ना, तो पांच रुपए को हम क्या कर देंगे सर, प्रॉफिट होगा यहाँ पांच रुपए का, और उस पांच रुपए को हम डेफर्ड कर देंगे एज पर प्रूडेंस अप्रोच के हिसाब से, ठीक है। केस नंबर चार के बाद केस नंबर पांच, चलिए केस नंबर पांच।
मान लेते हैं सेलिंग प्राइस पचपन और फेयर वैल्यू पचास और कैरिंग वैल्यू इसको पैंतालीस मान लेते हैं, एक पल को कैरिंग वैल्यू पैंतालीस, ठीक है। सबसे पहले हमें कंपेयर करना है sir fair value and carrying value. Fair value कितना है सर? पचास। कैरिंग वैल्यू कितना है सर? पैंतालीस। तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू क्या आएगा? हमारा मार्केट में पचास है, जो होना चाहिए फेयरली कितना होना चाहिए हमारा? पचास होना चाहिए, लेकिन हमें बुक्स में कितना रिकॉर्ड कर रखा है हमने? फोर्टी फाइव। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्ट हो सकता है आपके साथ, हमें कई बार ना यहाँ पे रिवाइज जो आएगा ना वो हमें लिखना होगा फोर्टी फाइव। रिवाइज कितना लिखना होगा? क्योंकि हम फेयर वैल्यू पचास है, लेकिन सर यहाँ पे भी तो फेयर वैल्यू पचास था, कैरिंग वैल्यू पचपन था, तो आपने रिवाइज को पचास क्यों लिया? यानी अगर आपका फेयर वैल्यू कम होगा, इस बात का ध्यान रखना, अगर आपका फेयर वैल्यू रिकॉर्ड वैल्यू से कम है, एक कॉन्सेप्ट ये भी आता है विच एवर इज लोअर, जो दोनों में से कम होता है उसे लिखते हैं हम स्टॉक के केस में सेम। अब इस वाले केस में फेयर वैल्यू पचास है, कैरिंग वैल्यू पैंतालीस है, तो आपने कम लिख लो तो इन्वेस्टर को कोई दिक्कत नहीं है। तो आप रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना लिखोगे? फोर्टी फाइव। तो ऐसा जब करोगे तो पांच रुपए का आपका नुकसान हो गया, ठीक है। ऐसा करने से आपका क्या हो गया? लॉस हो गया पांच रुपए। जब हमारा कैरिंग वैल्यू ज्यादा होगा तो हम उसे कम कर देंगे, यानी फेयर वैल्यू के बराबर लेके आना है। लेकिन अगर कैरिंग वैल्यू हमारा कम है, यानी बुक्स के अंदर जो हमने कम लिखा हुआ है, तो हमें उसे रिवाइज करने की जरूरत नहीं है, कम वाले को चलने देना है, ठीक है। अब दूसरा हमारा कंपैरिजन होगा revise carrying value, that is आ गया पैंतालीस, और हमारा सेलिंग प्राइस कितना आ गया यहाँ पे? पचपन आ गया। सेलिंग प्राइस क्या आ गया? पचपन। दोनों में कंपैरिजन करेंगे। अब यहाँ पे क्या हो गया? फायदा हो गया। अब इस फायदे में दो पंगा है, एक तो पीछे वाला देखा जाए फायदा कितना हो गया सर? दस का। अब दस में फायदा देखा जाए तो एक तो पांच रुपए तो ऊपर जो हमने रिकॉर्ड ही कम कर रखा है उस लॉस की वजह से फायदा हो गया हमारा, और दूसरा पांच रुपए एक है जो कि हमारा जेन्युइन फायदा हुआ है। तो ये वाला जो पांच रुपए का प्रॉफिट है और ये वाला पांच रुपए का जो है, जो कि हम कंपेयर करेंगे फेयर वैल्यू पचास पचपन के हिसाब से, ये पांच रुपए तो डेफर्ड हो जाएगा और ये प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। फायदा है ना क्रेडिट में, ठीक है। एक तो डेफर्ड हो गया, कौन से वाला डेफर्ड हो गया? जब कंपेयर करो पचास से पचपन का बिक रहा है, फ्यूचर में ज्यादा महंगा बिकेगा, लेकिन पांच रुपए इसमें चला जाए, ठीक है। चलो यहीं पे केस और बढ़ाते हैं, केस नंबर सिक्स। बस दो तीन केस है, फिर आपको बुक के क्वेश्चन इसी केस के अकॉर्डिंग करोगे आराम से हो जाएगा।
केस नंबर सिक्स, चलो एक और बताना। Selling price, fair value, carrying value. Selling price हम मान लेते हैं जो पचास पचास पैंतालीस, पचास पचास पैंतालीस मान लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं, कंपेयर करें फेयर वैल्यू कैरिंग वैल्यू पचास और पैंतालीस, बताओ क्या लेंगे revise, revise, revise carrying value that is forty five. अब हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है अगेन, तो लॉस हो गया हमारा कितने का, पांच का, जिसे रिकॉर्ड करेंगे पी एंड एल के डेबिट में। अब कंपैरिजन करो रिवाइज कैरिंग वैल्यू और सेलिंग प्राइस, कितने का है ये पैंतालीस, और कितने का बिक जाएगा पचास का, तो यहाँ पे क्या होगा फायदा, तो ये प्रॉफिट चला जाएगा पी एंड एल के क्रेडिट साइड, ठीक है, क्योंकि ये रिवाइज कैरिंग वैल्यू हमने कम बुक कर रखा था इसलिए डेफर्ड नहीं किया। यहां वाले में क्या डेफर्ड क्यों किया, क्योंकि हमने इसको फेयर वैल्यू के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड किया है और उससे भी कहीं ज्यादा बिक रहा है, यानी फेयर वैल्यू क्या है, इतने का होना चाहिए, अगर उससे भी आप ज्यादा में बिक जाए आपका तो जब बिकेगा तब बुक कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं। थर्ड, प्रॉफिट एंड लॉस पैंतालीस पचास, यहाँ पे एक ये भी पॉइंट होगा, ये पांच रुपए का जो लॉस है प्रॉफिट है हमारा, क्योंकि हमने रिकॉर्ड पैंतालीस का कर रखा है और फेयर वैल्यू कितने का है, मैंने क्वेश्चन सिक्स पचास पचास पैंतालीस ही लिया ना, पचास पचास पैंतालीस पैंतालीस और पचास, रिवाइज आ गया पैंतालीस, तो प्रॉफिट आना चाहिए यहाँ, क्योंकि पचास और पैंतालीस, पचास का तो आपका फायदा ही होगा, तो जो हमारा प्रॉफिट होगा वो लेंगे जीरो एज पर प्रूडेंस, यानी जब होगा तब, डेफर्ड मान लो एक तरीके से। छः तीन केस, एक बार कंपेयर करो किसमें क्या लग रहा है, फाइव में।
पचपन पचास, यहाँ पे हमने दिखाया लॉस, यहाँ पे हमारा पैंतालीस लॉस ही आना चाहिए, लॉस ही आएगा, लॉस ही आएगा, ये लॉस ही होगा, प्रूडेंस में नहीं जाएगा, ये गलत लिखा हुआ था, लॉस ही आएगा, ठीक है, लॉस ही रहेगा। इसके बाद आ जाते हैं अगले पॉइंट पे, बस दो केस और है sir. Case number seven, case number seven, पैंतालीस सेलिंग प्राइस, फेयर वैल्यू और एक और क्या है हमारा कैरिंग वैल्यू। हम ले लेते हैं पैंतालीस पचास पैंतालीस, पैंतालीस पचास पैंतालीस, ठीक है। अब आ जाइए, सबसे पहले कंपेयर करेंगे फेयर वैल्यू और ये फेयर वैल्यू कितना है पचास, कैरिंग वैल्यू कितना है पैंतालीस, तो यहाँ पे हमारा लॉस आ गया। रिवाइज करते हैं ना पहले, तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितना आ गया फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे लॉस आ गया कितने का, पाँच का। अब कंपेयर होगा revise carrying value that is पैंतालीस और सेलिंग प्राइस दैट इज पैंतालीस, तो क्या आ गया प्रॉफिट एंड लॉस में हमारा जीरो, ठीक है। एक और केस आ जाए, लास्ट सेकेंड लास्ट केस है ये वैसे। Case number eight, selling price, fair value, carrying value, तीन के है ना, नाइन मल्टीपल बन जाएंगे, वही चीज़ है, कोई मिस ना हो जाए। एट सेलिंग पचास पैंतालीस पचास पैंतालीस पचास पचास, ये वाला केस आया कि कहीं सेलिंग प्राइस कम आया है कि कहीं नहीं आया, ठीक है चलो। अब ये आ जाते हैं, हम कंपेयर करते हैं। सर कंपेयर किसमें करोगे, सेलिंग प्राइस और सॉरी सीवी और एफवी। सीवी कितने हैं पचास, एफवी कितना है पचास, तो रिवाइज क्या होगा फिफ्टी, प्रॉफिट एंड लॉस में जीरो। अब आगे आ जाते हैं, रिवाइज कैरिंग वैल्यू कितने हैं पचास और सेलिंग प्राइस कितने हैं फोर्टी फाइव।
अब डिफरेंस कितने का हुआ, लॉस पाँच का होगा। जब ऐसा केस आ जाए तो इस लॉस को हमें एमोटाइज करना होता है डेप्रीशिएशन के रेशो में, ठीक है ना। इस या फिर यहाँ पे दो केसेस हो सकता है, एक तो चलो मैं पहले ये लॉस, पहले यहाँ तक देखो लॉस समझ में आ गया, ये लॉस, ठीक है। तो अब हमारे पास दो चीजें हैं, रेंट है और डेप्रीशिएशन, दोनों लगभग लगभग सेम ही रहेगा अगर एसएलएम वाला केस है तो। इसको कर देते हैं ज्यादा से ज्यादा रेंट lease रेशो में, प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट, ठीक है। एक केस इधर लास्ट नाइन, अब क्या रह गया हमारा एक और, सेलिंग प्राइस पैंतालीस, कैरिंग वैल्यू फेयर वैल्यू ले रहे हैं ना, फिर फेयर वैल्यू आप ना ऐसे ही नोट करना जैसे ये कर रहा हूँ ना, ताकि आपको कंपैरिजन इजी दिख जाएगा। यहाँ पे थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया ना मैंने, तो ये तीन पॉइंट में दिक्कत हो गया, नहीं दो पॉइंट्स में, इसको भी वैसे ही नोट कर लेना, ठीक है। फेयर वैल्यू ले लेते हैं हम पचास और कैरिंग वैल्यू ले लेते हैं हम, कितने लेने हैं कैरिंग वैल्यू, पचपन, ठीक है। सबसे पहले step number one, fair value carrying value, that is आपका पचास और पचपन। तो यहाँ पे अब बताओ ये कौन से वाला केस लग रहा है, ऊपर हम कर चुके हैं ऐसा केस, क्या आना चाहिए यहाँ पे, रिजल्ट क्या आना चाहिए, पचास और पचपन, कैरिंग वैल्यू ज्यादा है, कैरिंग वैल्यू ज्यादा है, तो यहाँ पे आरसीवी, तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा लॉस हो जाएगा, ठीक है। नहीं सेम थोड़ी है ये, फेयर वैल्यू पचास, कैरिंग वैल्यू पचपन, आरसीवी वैल्यू, ठीक है, हाँ आरसीवी वैल्यू क्या लेंगे हम सर, पचास ही लेंगे, यानी फेयर वैल्यू से ऊपर तो जाएंगे नहीं, हमने रिकॉर्ड तो पचास ही कर रखा है। तो यहाँ पे लॉस हो गया कितने का, पाँच का। अब कंपेयर करेंगे आरसीवी जो कि कितना आ गया पचास, और फिर कंपेयर करेंगे एसपी जो कि कितना है पचपन, बेचा तो है नहीं, तो इसमें जो पाँच रुपए होगा एसपी, अच्छा एसपी फोर्टी फाइव, अब कितने का लॉस हो गया, लॉस पाँच का हो गया, ये आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। अब एक बार ये वाला केस देखो, यहाँ पे जो आरसीवी आया है ना, वो इसमें से कुछ भी नहीं था। यहाँ पे आरसीवी जो देख रहे हो पाँच रुपए का क्या है हमारा लॉस है, और यहाँ पे हमारा पाँच रुपए का यहाँ भी क्या था, ऊपर भी लॉस था, उसकी वजह से हुआ हमारा ये। इसके ऊपर दो है, या तो प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाओ या प्रॉफिट एंड लॉस लिख रहा हूँ। अब सामने है आपके, आपके बुक में देखिए क्वेश्चन नंबर जो केस स्टडी दे रखा है, उस केस स्टडी बेस वाले क्वेश्चन में जाइए, वहाँ पे ऐसे ही आपको तीन चार प्राइस मिलेंगे और डिफरेंट डिफरेंट केस दे रखा होगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर देना है, ठीक है। मैं आपको ये लेके चलता हूं, ये रहा, अनसॉल्व भी मान लेते हैं वन। आपको तीन चीजें मिलनी चाहिए, तीन चीजें देंगे ये। अब जैसे A B C D F दे दिया, दो दो नंबर के क्वेश्चन दे दिया, दस नंबर का आ जाएगा अगर सारा केस याद होगा तो। डब्ल्यू डी बी मतलब जितने का रिकॉर्ड किया है, डब्ल्यू डी बी का मतलब जितने का रिकॉर्ड किया है, यानी आपका कैरिंग वैल्यू है। और <clears throat> एक तो है हमारा ए लिमिटेड की बात कर रहा है और एक बोल रहा है कि ask to B limited 45 the same plant. कहता है ए ने सोल्ड किया plant 30 lakh book value to B, ठीक है, to B, to B limited for 45 lakh, और इसको कितने का बेच दिया इसने, 45। अब देखो यहाँ क्या देता है, अगर हमारा सेलिंग प्राइस 45 हो और इक्वल फेयर वैल्यू हो तो क्या होगा। जब मैं एक बार इलिस्ट्रेशन देख लेता हूँ, यहाँ लिखना थोड़ा सा मुश्किल होगा तो मैं इलिस्ट्रेशन ही देख लेता हूँ, रुको, पीछे था ना इलिस्ट्रेशन है, ये रहा, इसके आंसर दे रखे हैं, दे रखे हैं, ठीक है, सेम ही क्वेश्चन है। <clears throat> देखो यहाँ पे सेलिंग प्राइस क्या है, आपने पीछे वाला इमेज लिया, मैं कंपेयर करा दूँगा। सेलिंग प्राइस क्या है 50, फेयर वैल्यू भी क्या है 50 है, ठीक है, और यहाँ पे कैरिंग वैल्यू कितना है हमारा 40 है, कैरिंग वैल्यू क्या है हमारा 40 है, और 50 रुपए वही बोल रखा है कि हम उसे बेचेंगे सेम, जो कि सेलिंग प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस ही है, एसपी है, ठीक है। आंसर में क्या कहता है, when sales price 50 equal fair value A should be immediately recognise profit 10 lakh रुपए, 50 माइनस दस इंटू बुक्स। अब इसका कौन सा केस बन रहा है वो देखना, फेयर वैल्यू 50 50 और selling, sorry selling price fair value same है, और कैरिंग वैल्यू कितना हो गया हमारा, कम हो गया 40। चलिए देखिए अब यहाँ मैं कंपेयर भी करा दूँगा, फेयर वैल्यू और वो दोनों क्या था, दोनों सेम सेम थे 50 50, तो देखते हैं कौन से वाला केस लग रहा है।
सेलिंग प्राइस और fair value same, selling price fair value same, selling price और फेयर वैल्यू सेम कहाँ लिखा था हमने, केस नंबर सिक्स, हाँ। और कैरिंग वैल्यू कितने हो गए, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में पाँच का रिवाइज कैरिंग वैल्यू पैंतालीस आ गया था, इन दोनों के बीच का डिफरेंस और इन दोनों के बीच के डिफरेंस, जो कि प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे क्या आ गया था हमारा, पाँच आएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस और पाँच वहाँ चला जाएगा। यहाँ पे देखते हैं fair value, it should be immediately recognise the profit ten lakh rupees, forty fifty minus में फोर्टी, फिफ्टी माइनस में फोर्टी, फेयर वैल्यू पचास, बस यही लिखना है, इसमें प्रॉफिट कितना जाएगा और वो कितना जाएगा। तो यहाँ पे जो था <clears throat> फर्क ये था कि मेरे वाले में पैंतालीस लिया हुआ था, यहाँ वाले में चालीस है, तो चालीस जब माइनस करोगे तो प्रॉफिट कितने का हो गया, तो दस लाख रुपए इसने दिखा दिया। समझ में आया? केस नंबर बी का आंसर, अब मैं इस आंसर को हटा देते हैं एक बार को। चलो डी नहीं दिख रहा आपको, एक बार आप डी का सोचो। डी आपके सामने आंसर मैं दिखाऊँगा पीछे, पहले यही कंपेयर कर लेते हैं, नहीं तो फेयर वैल्यू कितना है चालीस और सेलिंग प्राइस कैरिंग वैल्यू चालीस, पहले इन दोनों में कंपैरिजन होगा तो रिवाइज कैरिंग वैल्यू चालीस, सेलिंग प्राइस पचास, तो पचास बिकेगा तो, तो पाँच रुपए फ्यूचर में मिलेगा ना, तो पाँच रुपए क्या चला जाएगा हमारा, डेफर्ड हो जाएगा प्रॉफिट में, क्योंकि अभी बेच तो नहीं रहे तो डेफर्ड हो जाएगा। ये देखिए पाँच रुपए डेफर्ड, डी का पार्ट, फेयर वैल्यू चालीस पचास, डी कौन सा करा था हमने, चालीस पचास, पाँच कैसे लिख लिया फिर हमने, अरे दस है, हाँ डी बोला था मैंने, पैंतालीस ले लिया था ना वहाँ पे। तो ये कह रहा है कि दस लाख रुपए डेफर्ड एमोटाइज lease पीरियड, ठीक है। चलो ई, मैंने पैंतालीस जो पीछे एग्जांपल लिया ना वही दिमाग में चल रहा है। ई पार्ट करें, ई पार्ट में क्या है, फेयर वैल्यू forty six, sale price पचास और कैरिंग वैल्यू चालीस, ठीक है। सबसे पहले इन दोनों के बीच में कंपैरिजन होगा, ठीक है। तो कैरिंग वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा, क्योंकि कम ही लेते हैं हम, फोर्टी, यहाँ पे लॉस हो गया, हाँ आरसीवी कितना आ गया हमारा फोर्टी, यहाँ पे लॉस हो जाएगा कितने का, छह रुपए का, ठीक है। अब आगे चलते हैं सर, आरसीवी कितने हो गए चालीस और सेलिंग प्राइस पचास, तो अब कितने का फायदा हुआ दस, दस में, लेकिन छह तो वो वाला है, ठीक है, कौन सा था हमारा, तो छियालीस आठ पचास चालीस छियालीस, तो कह रहा है ये छियालीस टू बी बैलेंस प्रॉफिट चार लाख जो बच गया इज टू बी डेफर्ड हो जाए। ठीक है, तो ये आप एक दो बार पढ़ लोगे ना, और मान के चलो ये वाले आपके नौ के नौ केसेस जैसे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, तो मान के चलो बारह पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आ गया तो बहुत इजीली कर सकते हो आप। ठीक है, अगला देखते हैं कौन सा, एफ देखो, चलो एफ, एफ में क्या कह रहा है, फेयर वैल्यू पैंतीस, अब कैरिंग वैल्यू इसी के साथ लिख लेते हैं, कैरिंग वैल्यू क्या है, चालीस है, और सेलिंग प्राइस क्या दे रखा है, थर्टी नाइन। ठीक है, इन दोनों में कंपैरिजन करेंगे, <clears throat> कितना आएगा, आरसीवी पैंतीस आ गया। ठीक है, क्योंकि हमें फेयर वैल्यू पे लेके चलना चाहिए, कम वैल्यू है ये। अब इसको कंपैरिजन जब हम करेंगे तो हमारा क्या हो गया यहाँ पे, लॉस पांच रुपए का, अब आरसीवी थर्टी फाइव और सेलिंग प्राइस थर्टी नाइन, यानी चार रुपए का प्रॉफिट होगा। लेकिन एक्चुअल देखा जाए तो चार रुपए का प्रॉफिट अगर बुक वैल्यू से चेक करें तो नहीं हो रहा हमें। तो जो ये चार रुपए का हमें यहाँ प्रॉफिट दिख रहा है उसे प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट, प्रॉफिट है ना ये वाला, ये डेफर्ड नहीं करना आपको, डेफर्ड तब होता जब पीछे से आ जाता। तो आप चेक करिए कौन सा था करा था हमने, एफ करा था, ये करा था F. When the fair value this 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 this, और आपका पांच लाख रुपए लॉस हो जाएगा और चार लाख रुपए book as a profit should be amortise deferred, ये भी एमोटाइज कर रहा है। In the books of profit four lakh rupees thirty five nine should be amortise deferred lease period. पहले तो हमने पांच लाख रुपए लॉस बुक कर लिया, fair value the price this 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 this, ठीक है। रिवाइज वैल्यू क्या आया था हमारा, चलो कोई नहीं, एक बार पी टू, क्योंकि इसके लिए ना सारे केस आपके सामने होने जरूरी है, तभी कर पाओगे आप। इसका प्रैक्टिकल प्रॉब्लम वन है, ठीक है, इसमें आंसर दे रखा है, कुछ तो नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया। हाँ तो अनसॉल्व में आंसर वो हिंट तो देते हैं ना। ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में कुछ इस टाइप का है नहीं है। चलो फिर ये वाला ये भी कर लेना आप, फिर ये पूरा खत्म हो जाता है। ठीक है, lease वाले नौ के नौ केसेस।